Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy's YouTube channel. तो बच्चों आज हम class twelfth physics term two के chapter wave optics में से एक और बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन करने जा रहे हैं, which is the proof of law of refraction यानी कि Snell's law by using wave theory of light और Huygens principles. Wave theory of light use करके हम स्नेल्स लॉ प्रूव करने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, डेरिवेशन मैं आपको यहां पर डिटेल में करा रहा हूं और जो भी मैं पढ़ा रहा हूं इसके नोट्स के लिए मैंने एक पीडीएफ का लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में, तो यहां से पढ़ के आप उन नोट्स को डाउनलोड कर लेना और अपना टॉपिक वहां से प्रिपेयर कर लेना। तो शुरू करते हैं बच्चों। ये डायग्राम मैंने बना के रखा हुआ है यहाँ पे। ये वाली लाइन जो है ये दो मीडिया को सेपरेट करती हुई एक लाइन है। यहां पर है आपका मीडियम वन और ये जो नीचे वाला है ये मीडियम टू है। जैसे ये ये एयर हो गया, ये वाटर हो गया, यहाँ एयर हो गया, ये ग्लास हो गया, इस तरीके से। ठीक, मान लेते हैं कि मीडियम वन रेयरर है और मीडियम टू डेंसर है, तो जो लाइट ऐसे फॉल करेगी रेयरर टू डेंसर जाएगी तो टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड हो जाएगी। इनफाइनाइट रेज ऐसे लाइट की फॉल कर रही हैं, उसमें से दो रेज हमने दिखा दी, एक रे ये रही, ये यहां फॉल करी, ये नॉर्मल है और ये नॉर्मल की तरफ बेंड हो गई है ना, नॉर्मल की तरफ बेंड हो गई। दूसरी रे ये रही, ये नॉर्मल की तरफ बेंड हो गई। और भी रेज होंगी बट हमारा जो प्रूफ है वो दो रेज से हो जाएगा, तो इसलिए हमने दो बनाई है। ठीक है, यहां पर हम जरा पॉइंट्स मार्क कर दें। ये जो लाइंस हैं, ये वाली लाइन, ये जो दो रेज आ रही हैं इनके परपेंडिकुलर ये जो लाइन है ये है इंसिडेंट रेज के लिए वेव फ्रंट। आपने पढ़ा होगा हाइगन्स थ्योरी में वेव फ्रंट्स में कि पैरेलल रेज का जो वेव फ्रंट रहता है वो उनके परपेंडिकुलर रहता है, है ना। तो ये परपेंडिकुलर हमने यहां पे बनाया है, नहीं पता है तो आप वेव थ्योरी में पढ़ लेना, that is not the part of this video. हम यहां पे प्योरली सिर्फ डेरिवेशन के लिए आए हैं, आप आए हैं मतलब मैं तो इसी वीडियो में रहता हूं। ठीक है, ये पॉइंट है ए और यहां पर दूसरी वाली रे जहां पे हिट कर रही है इस सरफेस को, वो पॉइंट है ए डैश। और ये वेव फ्रंट का ये दूसरा वाला जो हिस्सा है इसको हम बी ले लेते हैं और इसके वेव फ्रंट के दूसरे एंड को बी डैश ले लेते हैं। क्लियर? अच्छा, ये है incident ray. Incident ray normal के साथ जो एंगल बनाती है ये एंगल ऑफ इंसिडेंस, और रिफ्रैक्टेड रे नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाती है ये that is angle of refraction. इसी तरीके से यहां पर ये एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। तो ध्यान रखना डेरिवेशन के अकॉर्डिंग हम चल रहे हैं, तो हमने एंगल ऑफ इंसिडेंस इस वाली रे के लिए मार्क किया और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इसके लिए मार्क किया है। ठीक है, समझ गए? अच्छा, अब जरा ध्यान से देखना, अगर ये एंगल आई है और ये पूरा 90 डिग्री है क्योंकि ये वेव फ्रंट है, तो ये पूरा 90 डिग्री है, तो ये वाला एंगल क्या होगा 90 माइनस आई, और ये भी पूरा 90 है, which gives this angle as I. समझ गए? अच्छा, ये आर है और ये पूरा 90 है, तो ये 90 माइनस are होगा और ये भी 90 है तो ये वाला एंगल आर होगा। समझ गए? Okay, so let let speed of light, let speed of light in medium 1 be c1। Speed of light इस मीडियम में c1 है और इसमें हम ले लेते हैं let speed of light in medium 2 be c2। इस वाले मीडियम में लाइट की स्पीड, लाइट की स्पीड बदल जाएगी ना, तो इस वाले मीडियम में लाइट की स्पीड हमने क्या ले ली, c2, ठीक है। इस वाले मीडियम में c1, इस वाले मीडियम में c2। अब अगर आपने wave theory of light नहीं पढ़ा है, वेव फ्रंट वगैरह के बारे में नहीं पढ़ा है, तो ज्यादा आपको मतलब कोई डिफिकल्टी नहीं आएगी इस डेरिवेशन को समझने के लिए। अगर आप एक बात याद रख लो कि एक वेव फ्रंट से दूसरे वेव फ्रंट तक जाने में लाइट को, हर रे को सेम टाइम लगता है, यानी एक वेव फ्रंट ये है, दूसरा ये है, बीच में कोई मीडियम चेंज हो ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जितनी भी लाइट इस वेव फ्रंट से इस वेव फ्रंट तक आएगी सबको बराबर टाइम लगेगा, इसको टाइम टी लगेगा, इसको भी टी लगेगा। तो आप क्लियरली देख सकते हो ये लेंथ ज्यादा है ये कम है, क्योंकि इस वाले मीडियम में लाइट की स्पीड कम है ना, तो उतने ही टाइम में कम डिस्टेंस ट्रेवल करेगी लाइट, यहां पर उतने ही टाइम में ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगी। अगर आप बीच में भी एक रे बना लो ऐसे और ऐसे, तो इसको और इसको मिला के टाइम तब भी उतना ही लगेगा, यानी कोई भी रे ले लो यहां से लेकर यहां तक आने में उसको बराबर टाइम लगेगा। इतना बस अगर हमें वेव थ्योरी चाहे हमने ना भी पढ़ी हो, इतना हमें पता हो तो हम इस डेरिवेशन को एकदम फोड़ देंगे, ठीक। सो वो टाइम हम ले लेते हैं T, let time taken by light to travel from wave front A B to A dash B dash B T, ठीक। अच्छा, तो बताओ ये डिस्टेंस बी ए डैश कितना हुआ? डिस्टेंस होता है स्पीड इंटू टाइम, यहां पे लाइट की स्पीड है सी वन, तो ये डिस्टेंस हुआ सी वन टी। बताओ ये डिस्टेंस ए बी डैश कितना हुआ? ए बी डैश कितना हुआ? सी टू टी, क्योंकि दूसरे मीडियम में लाइट की स्पीड है सी टू। समझ गए? अच्छा, in triangle A B A dash, in in triangle A B A dash, A B A dash में बताओ साइन आई क्या होगा? ये राइट एंगल ट्रायंगल है ना, क्योंकि ये एंगल 90 डिग्री है और ये भी राइट एंगल ट्रायंगल है, ये एंगल 90 डिग्री है। साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज, सो इसके सामने वाला B A dash by hypotenuse is A A dash, और बी ए डैश क्या है? बी ए डैश है C one T, so C one T by A A dash. Okay, दूसरा वाला ट्रायंगल देखो, in triangle A B dash A dash, A B dash A dash, sine R, sine R क्या है? Perpendicular, A B dash by hypotenuse A A dash. A B dash क्या है? ए बी डैश है C two T, therefore sine I by sine R, sine I C one T by A A dash upon sine R C two T by A A dash. क्या कैंसिल हुआ? ए ए डैश से ए ए डैश कैंसिल हुआ, टी से टी कैंसिल हुआ, सी टू ऊपर चला गया, सी टू नीचे आ गया, सी वन बाय सी टू, है ना, गलत तो नहीं कर दिया, ठीक है। So sine I by sine R is C one by C two, ठीक है। ऑल्सो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम टू, इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसके रिस्पेक्ट में mu of two with respect to one क्या होता है? सी वन बाय सी टू, है ना। Speed of light in this medium upon speed of light in this medium, और C one by C two, let this be one and this be two. C one by C two sine I by sine R है, C one by C two mu of two with respect to one है। Therefore from one and two we get mu of 2 with respect to 1 is sin I by sin R, sin I by sin R, which is what? Which is Snell's law. ठीक, तो इस तरीके से आप इसको प्रूव कर लेना, नोट्स आपको दे रहा हूं, वहां से प्रिपेयर कर लेना। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।